Welcome back to virtue physics classes. आज मैं एक नया टॉपिक लेकर आई हूँ, application of biot savart law. Last lecture में हमने biot savart law derive कर लिया था by using of magnetic vector potential. Okay, so application of biot savart law से एग्जाम में क्वेश्चन क्या बनता है, पहले आप हेडिंग डाल लीजिए और इसके जस्ट नीचे क्वेश्चन राइट डाउन करिए। क्वेश्चन क्या है, using biot savart law calculate magnetic field produced due to a straight due to a straight current carrying wire. एक स्ट्रेट करंट कैरिंग वायर की वजह से value of magnetic field calculate करना है by using the biot savart law. और ये डेरिवेशन हमने पहले भी कैलकुलेट कर रखा है, वहां हमने वैल्यू ऑफ magnetic field निकाला था एक स्ट्रेट करंट कैरिंग वायर के लिए, but by using Ampere's law, by using Ampere's law. और आज हमें कैलकुलेट करना है value of magnetic field by using the biot savart law. और मैनी ऑफ टाइम आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन भी आया हुआ है, ठीक है। तो हेडिंग डाल लो, क्वेश्चन लिख लो, फिर हम स्टार्ट करते हैं इसका डेरिवेशन। <clears throat> कर दूं मैं इसको इरेज कर दूं? ओके, देखो क्या करना है आपको, एक स्ट्रेट लॉन्ग वायर की वजह से value of magnetic field calculate करनी है। तो ले लेते हैं हम यहाँ पे एक स्ट्रेट लॉन्ग वायर। ये लो, हमने एक स्ट्रेट लॉन्ग वायर ले लिया, ठीक है। इसका मैंने ओरिजिन डिफाइन कर दिया, ये ओरिजिन है। <coughs> इस ओरिजिन से स्मॉल एल डिस्टेंस पे एक लाइन एलिमेंट ले लिया which is D L, ठीक है। एक पॉइंट मैंने यहाँ कंसीडर कर लिया क्यू, जहां पे मुझे value of magnetic field calculate करनी है due to this current carrying element, इस करंट कैरिंग एलिमेंट की वजह से। और इन दोनों के बीच की डिस्टेंस कितना डिफाइन करते हैं हम, स्मॉल are करते हैं ना, ठीक है। और डीएल एलिमेंट और आर के बीच का एंगल कितना होता है, थीटा। ये सब आपको पता है, biot savart law हमने जब डेराइव किया था तब हम ये समझ चुके थे कि आर क्या होता है, थीटा क्या होता है, ठीक है। सो now अब हम क्या करते हैं, इस पॉइंट क्यू की ओरिजिन से भी डिस्टेंस डिफाइन कर देते हैं। हमने कंसीडर कर लिया कि ये जो डिस्टेंस है ओरिजिन की पॉइंट क्यू के बीच की, वो क्या है, कैपिटल आर है, और इसके बीच का जो एंगल है वो क्या है, फाई एंगल है। यहां तक कोई डाउट नहीं है तो इसको हम लिख लेते हैं। हमने यहाँ पे क्या कंसीडर करा है, we consider we consider current I passing through a straight long wire, ठीक है। We take O as an origin, ठीक है, and and line element line element at small l distance from origin, distance from origin, ठीक है, क्लियर है। एंड स्मॉल are क्या है, distance of D L element to element to point Q, ठीक है, कैपिटल आर है यहाँ पे, distance of point Q point Q from origin, ठीक है। And theta theta will be the angle between angle between D L and D L and R, ठीक है। बताओ कोई दिक्कत है यहाँ पे? नहीं है ना। ओ क्यू क्या है यहाँ पे, ऑब्जर्वेशन पॉइंट, या फिर हम बात करें जहां पर हमें value of magnetic field calculate करनी है due to this line element. लगा दो Biot Savart law. According to Biot Savart law, according to Biot Savart law, Biot Savart law, according to Biot Savart law D B कितना होगा, D B is equal to mu naught I D L sine theta upon small r square, यही होता है। This is equation number one. अभी तक जो हमने समझा है वो ही लिखा है, ठीक है। नाउ अब इस फॉर्मूले को यूज में लेते हुए वैल्यू ऑफ Magnetic field हम निकालेंगे इस कंप्लीट वायर की वजह से। एक स्मॉल एलिमेंट की वजह से मैंने डीबी डिफाइन करा है, तो कंप्लीट वायर की वजह से निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसको सिंप्लीफाई करके कितना लॉन्ग वायर आप लेकर चल रहे हो उसकी लिमिट लगा दो, तो इस कंप्लीट वायर की वजह से वैल्यू ऑफ Magnetic field निकल कर आ जाएगी एट पॉइंट क्यू, ठीक है। सो करा आगे। अब देखो हम यहाँ पे क्या स्टेप में यहाँ पे ले रही हूँ यूज में, यहाँ पे क्या मॉडिफिकेशन हम यहाँ पे यूज में लेंगे, बताओ मुझे। Sum of angle of triangle, angle of triangle कितना होता है? बेसिक सा क्वेश्चन है, बेसिक सा क्वेश्चन है, कितना होता है? वन एटी डिग्री ना, ठीक है। यदि मैं बात करूं इस ट्रायंगल की, ओ क्यू और यहाँ पे जो हम डी एल पॉइंट लेकर चल रहे हैं, इस ट्रायंगल की मैं बात करूं तो वन एटी डिग्री क्या बोलोगे आप? वन एटी डिग्री किसके बराबर हुआ? ये एंगल तो आपका नाइंटी डिग्री ना, ninety plus theta plus five, ठीक है। तो यहाँ से थीटा आप क्या बोलोगे, one eighty degree minus ninety minus five, या फिर मैं बात करूं तो कितना आ रहा है, नाइंटी माइनस फाइव आ रहा है, ठीक है। यदि बहुत साइड में साइन थीटा से मल्टीप्लाई कर दूं, साइन से मल्टीप्लाई by sine on both side. तो यदि मैं इसको साइन से मल्टीप्लाई कर दूं तो आपका इक्वेशन क्या बनेगा, sine theta equal to sine ninety minus phi. Sine ninety minus phi, क्या मैं इसको कॉस फाई लिख सकती हूँ? यस लिख सकती हूँ, आइडेंटिटी होती है ये तो ट्रिग्नोमेट्री की, ठीक है। तो मुझे यहाँ पर साइन थीटा की वैल्यू पता लग गई, वो क्या है, कॉस फाई। तो एक टारगेट तो मेरा कंप्लीट हो गया, ठीक है। आप ऐसा करो, इसको इक्वेशन नंबर वन दिया, इसको इक्वेशन नंबर टू दो। तो मैं साइन थीटा को किससे रिप्लेस कर दूंगी, कॉस फाई से रिप्लेस कर दूंगी। अभी तो मुझे डी एल नहीं पता, डी एल क्या है, ठीक है। अभी मुझे स्मॉल are नहीं पता ये क्या है। अब हम इनको फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे कैसे फाइंड आउट करें, हम चल जाते हैं इस ट्रायंगल पे। इस ट्रायंगल में यदि मैं बात करूं टेन फाई, क्या बोलोगे आप, tan phi perpendicular is divide by base, perpendicular इस एंगल के सामने वाला क्या होगा, परपेंडिकुलर, ठीक है। तो एल is divide by ये रहा बेस कैपिटल आर, ठीक है। अब डी एल निकालना है मेरे को, डी एल निकालना है तो डिफरेंशिएशन कर देते हैं इसका। यदि हम इसका डिफरेंशिएशन करेंगे, टेन का कितना होता है, sec square phi d phi, और यहाँ पे क्या आएगा डी एल, और ये डिस्टेंस तो कांस्टेंट है तो हमने इसको आर लिख दिया। तो यहाँ से आप क्या बोलोगे कि जो डी एल है वो आपका आ रहा है sec square phi d phi, और इसके साथ मल्टीप्लाई में है आर। चलो एक टारगेट और अपना कंप्लीट हो गया, डी एल मुझे पता लग गया, ठीक है। बट अभी तो मुझे स्मॉल are नहीं पता, स्मॉल are नहीं पता, तो कैसे कैलकुलेट करें। देखो कोस फाई की मैं बात करूं इस ट्रायंगल में तो आप क्या बोलोगे, base is divide by perpendicular, base कितना आपका कैपिटल आर, परपेंडिकुलर क्या है आपका स्मॉल are. तो यहां से देखो base is divide by perpendicular, base is divide by perpendicular, यही है ना। तो यहाँ से स्मॉल are आपका कितना आ रहा है, capital R upon cos phi, one upon cos phi को मैं क्या लिख सकती हूँ, सेक फाई ना। तो यहाँ से मुझे आर भी पता लग गया। अब क्या करें, इक्वेशन नंबर टू थ्री और फोर उसको हम पुट कर देते हैं इक्वेशन नंबर वन में। ये रहा आपका इक्वेशन वन, तो डी बी आपका क्या बनेगा, म्यू नोट आई, ठीक है। डी एल, डी एल में क्या पुट करूँ, ये रही value sec square phi d phi और इस मल्टीप्लाई बाय are, ठीक है। Mu naught I, mu naught I D L sine theta, sine theta को मैं कॉस फाई यहाँ पे पुट कर रही हूँ, ये लो मैंने कॉस फाई पुट कर दिया। इस divide by इस divide by four pi R square, R square small r square, तो यहाँ से कितना आया आपके पास, R square sec square phi. बताओ कोई डाउट नहीं है, आगे बढ़े। चलो बताओ उसको सिंप्लीफाई करें, हम्म करो उसको सिंप्लीफाई। आपके पास mu naught I D L, D L की वैल्यू हमने पुट कर दी, ठीक है। Mu naught I D L, यहाँ पे था साइन थीटा तो मैंने उसको कॉस फाई पुट कर दिया, is divide by four pi, four pi और यहाँ पे था आपके पास स्मॉल are square. इसको यदि हम सिंप्लीफाई करते हैं तो वैल्यू will be, जो कैंसिल हो रहा है कैंसिल कर दो, mu naught I सेक स्क्वायर से सेक स्क्वायर कैंसिल, ठीक है, तो आपके पास ऊपर रही टर्म, एक आर से मैं कैपिटल आर भी कैंसिल कर रही हूँ, तो mu naught I cos phi upon four pi capital R. लिखो यहाँ तक, करें आगे सिंप्लीफाई इसको। तो हमें एक लाइन एलिमेंट की वजह से, डी एल एक लाइन एलिमेंट है, इसकी वजह से वैल्यू ऑफ magnetic field हमें पता लग गई डी बी, ठीक है। कंप्लीट वायर की वजह से मुझे कैलकुलेट करना है, कंप्लीट वायर की वजह से मुझे कैलकुलेट करना है, तो क्या करूं, इंटीग्रेशन कर दूं। तो अब हम इसको इक्वेशन नंबर फाइव दे देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे लिखो आप value of magnetic field, value of magnetic field due to magnetic field due to due to wire due to wire. और आपका ये जो वायर है हमने जीरो के नीचे एल लेंथ कंसीडर करी है, तो जीरो के ऊपर हम माइनस एल लेंथ कंसीडर कर लेते हैं। तो बेसिकली मुझे इस कंप्लीट वायर के लिए डिफाइन करना है और इसके हम लिमिट लेकर चल लेते हैं माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी, इन्फिनिट इन्फानाइट लेंथ का एक लॉन्ग वायर है, ठीक है, या फिर आप एल टू माइनस एल या माइनस एल टू एल, अभी तो ये कंसीडर करके चलो। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे फॉर कंप्लीट वायर की वजह से वैल्यू ऑफ magnetic field निकालना है, तो हम यहाँ पे यूज में लेंगे limit. Here we use here we use limit minus L to plus L, और ये minus L to plus L आपका minus infinity to plus infinity है, क्यों? क्योंकि ये स्ट्रेट लॉन्ग वायर है, डिफाइन नहीं करा कि लेंथ कितनी है, ठीक है। So here we use limit minus L to plus L and and integrate equation number five and integrate कर दो एंड इंटीग्रेट इक्वेशन फाइव, ठीक है। आपका बी आ जाएगा यहाँ पे, integration of D B equal to integration of minus L to L, जो वैल्यू हमने कैलकुलेट करी है वो पुट करो, mu naught I cos of phi d phi, ये रहा डी फाई भी लिखो यहाँ पे, cos of phi d phi is divide by four pi r, ठीक है। आगे बढ़े, अब देखो आपका जो इंटीग्रेशन है वो तो एंगल है फाई और आपने जो लिमिट ली है वो तो माइनस एल टू एल ली है, तो हम इसको लिमिट को चेंज करेंगे। If if हम लेके चले डिस्टेंस, हम जो एक्स लेकर चल रहे हैं वो माइनस एल लेकर चल रहा है, ठीक है, क्या लेकर चल रहे हैं, माइनस एल लेकर चल रहे हैं। तो हमने एक वैल्यू डिफाइन करी थी यहाँ से टेन फाइव, क्या बोला था, L is divide by R, tan phi आप क्या बोल रहे हो यहाँ से L is divide by R, तो एल आपका कितना आ रहा है आर टेन फाइव, तो लगा देते हैं लिमिट, लगाओ एल कितना है आपका माइनस एल लेकर चल रहे हैं और माइनस एल, एल आपका कितना है बेटा इन्फिनिटी, तो माइनस इन्फिनिटी, एल हम क्या लेकर चल रहे हैं पहले माइनस इन्फिनिटी, तो minus infinity equal to R tan phi, तो टेन फाइव आपका माइनस इन्फिनिटी आ रहा है, आ रहा है आ रहा है। <clears throat> तो आप मुझे बताओ फाई की वैल्यू, टेन फाई की वैल्यू इन्फिनिटी कब होती है, जब एंगल कितना हो नाइन्टी डिग्री, गुड। तो आपका यहाँ से आप क्या बोलोगे फाई कितना है आपका माइनस का पाई बाई टू, क्योंकि माइनस का इन्फिनिटी है, ठीक है। Similarly if x equal to हम एल लेकर चल रहे हो और एल आपका कितना है यहाँ पे इन्फिनिटी, तो एल है आपका infinity equal to R tan phi. चलो ठीक है, हमने लिमिट लेंथ से एंगल में कन्वर्ट कर दी because हमारे पास जो इंटीग्रेशन है वो एंगल के फॉर्म में है। तो यहाँ से आपके पास फाई कितना निकल कर आ रहा है, अगेन पाई बाई टू निकल कर आ रहा है, but it's positive pi by two, ये आपका पॉजिटिव पाई बाई टू है। क्लियर है? अप्लाई कर दे, इसकी लिमिट अप्लाई कर दे, ठीक है। तो हम इसको यदि लिमिट अप्लाई करें एंगल की फॉर्म में तो आपका जो b बनेगा वो बनेगा माइनस एल, हम जब लिमिट ले रहे हैं तो वैल्यू है माइनस का पाई बाई टू से प्लस का पाई बाई टू, लिमिट हमने लगा दी, mu naught I cos phi d phi upon four pi r. जो कॉन्स्टेंट क्वांटिटी बाहर निकाल लेते हैं तो b आपका आ रहा है mu naught I four pi r, cos का क्या होगा साइन, ठीक है, और लिमिट है आपकी माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू। अब इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, b equal to mu naught I upon four pi r, पहले अपर लिमिट लगाओ, साइन पाई बाई टू कितना होता है वन, डायरेक्ट लिख रही हूँ मैं, ठीक है। फिर minus of minus of sine minus pi by two, sine minus pi by two, sine minus theta क्या बोलते हो आप, माइनस का साइन थीटा, ठीक है। तो आप माइनस का साइन थीटा मतलब वापस आपके पास आया minus sine pi by two, again इसकी वैल्यू कितनी होगी वन, और आगे माइनस साइन मतलब माइनस वन, और लोअर लिमिट लगाऊंगी तब भी माइनस साइन आता है तो माइनस माइनस प्लस, तो ये आपका ये रहा। बी आपके पास कैलकुलेट होकर आ रहा है mu naught I upon four pi r multiple two, it mean value will be mu naught I upon two pi r, ठीक है। और एम्पेयर्स लॉ से जब हमने कैलकुलेट करा था तब भी ये वैल्यू निकल कर आ रही थी, biot savart law से हमने जब इसको सिंप्लीफाई किया तब भी ये वैल्यू निकल कर आ रही है। तो वैल्यू तो सेम ही होगी ना Magnetic field की वजह से, मतलब लॉन्ग straight wire की वजह से वैल्यू Magnetic field तो सेम ही होगा ना, बस हमने मेथड अलग यूज में लिया है, ठीक है। अब देखो इसका बेसिक फॉर्मूला मैं बता देती हूँ ताकि आपके पास एग्जाम में न्यूमेरिकल्स आए तो आप इजीली सिंप्लीफाई कर सकते हो। इफ ये एंगल हमने माना फाइव वन, सिमिलरली ऊपर एक को लाइन एलिमेंट लिया, उस लाइन एलिमेंट को भी हमने इस पॉइंट P से जोड़ दिया, Q से जोड़ दिया और इसका एंगल हमने बता दिया फाइव टू। It mean हमने कंप्लीट वायर की वजह से बताया है, तो फाइव वन और फाइव टू हमने दो एंगल यहाँ पे डिफाइन कर दिए। तो इसका जो बेसिक फॉर्मूला आपके पास B बनेगा वो बनेगा mu naught I upon four pi r. ये आप आप यहाँ पे क्या करोगे, साइन फाइव, इसकी जगह आप लिमिट क्या लगाओगे, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, तो आप यहाँ पे लगा दो फाइव टू से फाइव वन, ठीक है। तो आपका ये फॉर्मूला बन जाएगा B equal to mu naught I upon four pi r sine sine phi one minus sine phi two, ठीक है। This is basic formula. ये जो आप एंगल फाइव वन और फाइव टू क्या है वो ये डिफाइन करने पे डिपेंड्स करता है, ठीक है। तो ये आपका बेसिक फॉर्मूला रहेगा और एग्जाम में आता है तो आप डायरेक्ट न्यूमेरिकल सिंप्लीफाई कर सकते हो बाय this formula. तो ये रहा आपका application of Biot Savart law. Thank you.